नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं BHU Pathshala, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे यूनिवर्सिटी लाइफ में जो टाइम है उसको कैसे मैनेज करें। बहुत सारे बच्चों के इंक्वायरीज थे, कमेंट्स आ रहे थे और ये एक महीने से मुझे मिल रहा है। हर चीज़ का अपना एक सही प्रॉपर समय होता है। मुझे लगा शायद अब मुझे आपको बताना चाहिए कि आप अपने टाइम को कैसे यूटिलाइज कर सकते हो या अपने टाइम को ज़्यादा एफिशिएंट कैसे बना सकते हो। देखो, यूनिवर्सिटी में जब हम लोग का दाखिला होता है या हमारा जब ड्रीम विश्वविद्यालय मिल जाता है, तो मिलने के बाद तो जो पहला एक्साइटमेंट वो खत्म हो जाता है, क्या कि हमें वहाँ तक पहुँचना है। अब तो आप पहुँच चुके हो, अब आपने उस द्वार पे खड़े हो जहाँ से आपका आगे की पूरी स्टडी शुरू होनी है। फिर धीरे धीरे मोरल डाउन हो जाता है, डिमोटिवेट हो जाते हो, क्योंकि वही है ना कि आपने एक बार सपना देखा और वो सपना आपका पूरा हो चुका है, अब फिर से सपना बनाना पड़ेगा। पहला पॉइंट नोट कर लीजिए, क्या करना है आपको, फिर से एक सपना बनाना है। अब उस सपने के लिए आपको एक प्लानिंग चाहिए, क्योंकि उस सपना को पूरा भी करना है। किसी का ड्रीम क्या हो सकता है, UPSC हो सकता है, किसी का एसएससी हो सकता है, किसी का बैंकिंग में हो सकता है, किसी का कोई भी वनडे एग्जाम या स्टेट PCS वगैरह हो सकता है। आप अपना एक सपना फिर से बनाओ और उस सपने की अब आपको लड़ाई लड़नी है। लेकिन ये लड़ाई लड़ोगे तब जब ये यूनिवर्सिटी का जो भी 8 से 10 घंटे है वो सही से यूटिलाइज करोगे तब। लेकिन बच्चों की क्या प्रॉब्लम है जो मुझे डीएम में मिला कि सर हम सुबह आते हैं और शाम हो जाती है, पता नहीं चलता है कि समय कैसे बीत गया। और जाहिर सी बात है कि यूनिवर्सिटी का बस सिलेबस कवर करने से आप किसी भी एक्स्ट्रा प्रिपरेशन को बहुत बड़ा एक पुशअप नहीं दे सकते हो। तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप एक्स्ट्रा प्रिपरेशन के लिए एक्स्ट्रा टाइम निकालो। ये टाइम निकलेगा कैसे? क्योंकि अगर आपने सुबह का पूरा टाइम यूनिवर्सिटी में दिया और आप थक गए, जाहिर सी बात है शाम में बच्चे हॉस्टल लेके रहते होंगे या अपना रूम लिए हुए हैं तो खुद से बनाना ये सब करना, भोजन वगैरह करते करते आपका 10-11 बज गया और फिर आप सो गए, फिर उठे, फिर क्लास 8 बजे एलटी में। तो ये सभी चीज़ें इतना ज़्यादा फास्ट है कि आप कभी बैठ के जज नहीं कर पा रहे हो। ओ माई गॉड, 2 महीने निकल गए, अरे यार एग्जामिनेशन फॉर्म आ गया, मेरा सेमेस्टर्स होने वाला है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आप इन पूरे शेड्यूल को कैसे प्लान करते हो। ओके, अब मैं आपको बताता हूं अपना एक छोटा सा एक्सपीरियंस। जब मैं विश्वविद्यालय में एडमिशन लिया, जो मेरी ड्रीम यूनिवर्सिटी थी या जो भी विश्वविद्यालय थे उसमें जब मैं एडमिशन लिया, तो एडमिशन के बाद जो प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हो ये प्रॉब्लम मेरे को भी फेस करने को मिला। मैं ये देखा कि सुबह आता हूँ 8 बजे, जैसे तैसे जो भी कुछ ब्रेकफास्ट वगैरह करके, फिर उसके बाद मेरी क्लास पहले चल रही है 8 से 9, फिर एक लंबा गैप है अबाउट 2 आवर्स का, फिर उसके बाद मेरी एक क्लास चल रही है 1 से 2, फिर एक गैप है, फिर एक क्लास मेरी चल रही है 3 से 4, फिर एक 4 से 5। बीच बीच अब देखो 8 से पूरा 5 बज गया, लेकिन आप देखोगे कि मैंने पूरी पढ़ाई कितने घंटे की, पूरे घंटे की पढ़ाई मेरी 3 या 4 घंटे की है, बीच का जो 4-5 घंटे वो कहाँ गया मेरा? वो इन 3-4 घंटों की पढ़ाई के लिए बस हमें डिपार्टमेंट, फैकल्टी, भीटी, लाइब्रेरी, यही सब रोड पे गुजारना पड़ता है। हर बच्चों के साथ यही सेम प्रॉब्लम है।
तो आप सोच रहे हो कि क्या हमारे साथ भी यही होगा? नहीं होगा। मैं आपको बताता हूं। फिर मैंने अपना एक बेसिक स्ट्रक्चर रेडी किया। मतलब मेरे को दिमाग में आया कि नहीं, मुझे कुछ प्लानिंग करनी पड़ेगी, मुझे कुछ फ्रेम करना पड़ेगा। Means just you have to play with your mind. आपको अपने दिमाग के साथ खेलना है, अपनी खुद की एक दुनिया बनानी है जो आपका यूनिवर्स होगा। अब ये कैसे काम करेगा, इसके काम के लिए आप थोड़ा सा कभी बैठो और प्लान करो कि जब आपकी क्लासेस चलती हैं, जब आप उस क्लास करने के लिए गए, सपोज कि आपका कोई क्लास 9 से 10 है, आप 9 से 10 की क्लास में बैठे, फिर आप देख रहे हो कि आपके पास एक घंटे का टाइम है। एक घंटे को उस टाइम को यूटिलाइज करने के लिए आप ये मत देखो कि आपको बहुत दूर जाकर उसको यूटिलाइज करना है। Just you have to search near near by your department और फैकल्टी। आप ये देखो कहीं पे कोई ऐसा पेड़ है क्या, या कोई ऐसा आर्च टाइप का कोई लोकेशन, कोई स्ट्रक्चर है क्या जहां आप बैठ के उस एक घंटे को यूटिलाइज कर सकते हो। मैं सच बता रहा हूं, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा, लेकिन ये आपका दुनिया बना देगा। बस आपको उसको डेली बेसिस पे रूटीन वाइज फॉलो करना है। आप नहीं समझे, मैं फिर से बताता हूं। आपको विश्वविद्यालय में या जहां भी आपका डिपार्टमेंट फैकल्टी है वहां पे आपको एक प्लेस ढूंढना है उस एक घंटे को यूटिलाइज करने के लिए। अब आपको लगेगा मजाक है, लेकिन यही ट्रूथ है। अगर आप उसको पार्किंग में भी यूज कर सकते हो, क्योंकि आर्ट्स फैकल्टी में बहुत एरिया है। जहां तक मैं आपको बता दूं, आप जब आपका जो एक आर्ट्स फैकल्टी के जो पीछे प्रेमचंद सभागार के पीछे जो पेड़ों वाला एरिया है, जहां पे थोड़ा सा डार्क साइडो पड़ता है सनलाइट का, उसके नीचे एक आंवला का पेड़ है। मैं अपने बेसिक स्ट्रक्चर में मैंने उसको अपना एम बना लिया था, लगभग कितने महीनों के लिए, छह महीनों के लिए। आपको ये बदलना भी है, हर महीने बदलना है या टू थ्री मंथ में बदलना है, या आपको जब बेटर मिल जाए, क्योंकि आप कहाँ, आप अपने हमेशा स्टेबिलिटी की तरफ बढ़ रहे हो। समझ में आया? आप अपनी स्टेबिलिटी की तरफ, मतलब आपको एक उससे बेहतर प्लेटफॉर्म मिल गया तो आप दूसरे प्लेटफॉर्म पे चले जाओ। अभी ये चीज़ें थोड़ा हेक्टिक वाली, मैं आसान वाला भी बताऊंगा आपको जब मेरे पास दो घंटे का टाइम मिलेगा तब। आप इस चीज़ को समझ गए आपको क्या करना है, अपने आसपास कोई एक प्लेस ढूंढना है। हो गया। दूसरी बात करते हैं, जब आपके पास दो या तीन घंटे मिल जाए, उसके लिए आपको as soon as possible CL पहुंचना है, यानी सेंट्रल लाइब्रेरी पहुंचना है। सेंट्रल लाइब्रेरी इस पूरे विश्वविद्यालय का सबसे बेस्ट प्लेस है, ध्यान रखना। आप अगर सफल होते हो तो आपको बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपकी जुबान से अपने आप फिसल के निकल जाएगा कि मेरी सफलता का राज इस विश्वविद्यालय के लाइब्रेरी में है। लाइब्रेरी में अब ये मत सोचो कि वहां बुक्स जाके पढ़ने हैं, वहां से हम जाके बुक इशू कराएंगे, ऐसा कुछ नहीं करना है। लाइब्रेरी में आपका खुद की पूरी स्टडी प्लानिंग होगी, यानी आप अपने मटेरियल्स लेके जाओगे। समझ में आया? चाहे वो आपके सॉफ्ट कॉपी में हो, मोबाइल को वहां पे अलाउ है, मोबाइल और लैपटॉप अलाउ है, तो आप उसको ले जा सकते हो और वहां पे जाके अपने नोट्स, ब्लैंक कॉपी अलाउ है, आप पेन, पेन, पेन भी अलाउ है, आप उसको जाके वहां राइटिंग करो, उसको फ्रेम करो, उसको बनाओ, उसको नोट करो, उसको लर्न करो, प्रैक्टिस करो, राइटिंग करो। आप देखोगे कि तीन महीनों में आप एक दूसरी दुनिया में होगे, एकदम हंड्रेड परसेंट जो आपकी खुद की बनाई है, इसमें किसी का कोई इंटरफेरेंस नहीं होगा, कोई डिस्टर्ब नहीं करने वाला होगा। और इसको जब आने वाले तीन सालों तक आप फॉलो कर ले तो तब तक आपके पास छह दुनिया होगी, यानी आपने टोटल सिक्स यूनिवर्स बना चुके होंगे और ये पूरा आपका कैरियर बनाएगा।
समझ में आया? इसको और सिंपली जानने की कोशिश करते हैं, ठीक है। देखो, सपोज कि मैं एक स्टूडेंट हूं, ठीक है। अब मेरा रूटीन चालू होता है, मैंने ब्रेकफास्ट किया, मैं यूनिवर्सिटी गया, मेरी 8 से 9 क्लासेज है, मैंने 8 से 9 क्लासेज कर ली, मेरे पास 1 घंटे का टाइम है। अब 1 घंटे के लिए मैं लाइब्रेरी नहीं जाऊंगा, कोई लाइब्रेरी दूर है। मैं क्या करूंगा, मैंने अपने नियर में ही देखूंगा कि मेरे पास कौन सा ऐसा प्लेस है, फिर मैं वहां जाके पढ़ाई कर लिया। फिर उसके बाद मैंने देखा कि अब मेरे पास एक क्लास है, मैंने क्लास करा। अब मेरे पास कितने घंटे का टाइम है, 2 घंटे का टाइम है। इस 2 घंटे को यूटिलाइज करने के लिए आप फिर से सेंट्रल लाइब्रेरी जा सकते हो, फिर आपने उसको यूज करा, फिर आप रिटर्न आते हो और अपनी क्लासेस करते हो। शाम में रूम आने से पहले मैं तो कहूंगा, जैसे जो डेलीगेसी में है, जिनका रूम दूर है, वो आने से पहले फिर से 1 से 1.5 घंटे की स्टडी जो है वो लाइब्रेरी करके आओ, क्योंकि आपको दोबारा लाइब्रेरी जाने का मौका नहीं मिलेगा। या फिर आप इसको यूं कर सकते हो, अपनी स्टडी को 2 पार्ट में डिवाइड करो, first study and second study, यानी डिनर के पहले फर्स्ट स्टडी, डिनर के बाद सेकंड स्टडी। तो आप सेकंड स्टडी की प्लानिंग फिर लाइब्रेरी में कर लो। पता है इसमें दुख सबसे ज्यादा किसको होगा? जिन बच्चों के पास लाइब्रेरी नहीं है, जैसे कि एफिलिएट के बच्चे या जिस विद्यालय के बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं और वहां पे अच्छी लाइब्रेरी नहीं है, तो उनको मैं बेसिक स्ट्रक्चर की बात करूंगा, यानी उनको ये अपनी लाइब्रेरी खुद बनानी पड़ेगी। ऐसा नहीं है आप बिल्डिंग बनाओ उसमें बुक रखो, इमेजिनेशन से बनाना पड़ेगा। यानी you have to decide a place जहां आप बैठोगे, जहां आप स्टडी करोगे। थोड़ा सा स्ट्रगलिंग है लेकिन आप कर सकते हो, ठीक है। अब ये तो पूरी चीजें हो गई जो मैंने बहुत ही मतलब फ्रेम तरीके से पढ़ाई की बात करी है, बहुत स्क्रिप्टेड और प्रैक्टिकली भी था इसमें चीजें। लेकिन अब मैं बात करूंगा कि इसमें कौन-कौन सी चीजें जो हैं जो आपको इफेक्ट डालेंगी, जो नहीं करने देंगी। जरूरी है ना कि आप सत्य को जान रहे हो तो असत्य को भी जानो, वो कौन सा ट्रूथ के बाद उसका बिहाइंड में क्या चीज चल रहा है। आपको इसमें दोस्ती यारी आएगी, वो आपको इंटरप्ट करेंगे, उनको कुछ नहीं बनना होगा और वो नहीं चाहेंगे, एक्चुअली वो चाहेंगे ही नहीं कि आप बनो या ना बनो। वो मैं मतलब वो एक ऐसा स्टैंड है जहां पे आप समझ लो कि वो न्यूट्रल हैं, लेकिन वो न्यूट्रल होके आपके जीवन में एक बहुत बड़ा एक प्लस माइनस कर रहे हैं। आपके जीवन को मान लो अच्छा भी बना, बना सकते हैं, बुरा भी बना सकते हैं। तो आपको अपनी दोस्ती यारी में ये चीजें देखनी पड़ेंगी कि आप जो चीज बनना चाहते हो वो कितना ज्यादा उस फ्लो में मुझे काम करेगा, यानी वो मुझे कितना बूस्ट कर रहा है। ऐसा नहीं वो आपको बैठा के पढ़ाएगा, नहीं, बस उसके साथ होने से ये पॉजिटिविटी, आप वो इन्वायरमेंट बनने लगे कि हाँ यार इसके साथ मैं ये चीजें कर सकता हूँ। समझ में आया? तो आपको अपनी दोस्ती यारी पे एक बहुत बढ़िया सा पकड़ बनानी है, ठीक है। अब उन बच्चों को दर्द होगा जिनकी दोस्ती यारी भी अच्छी नहीं है, तो वो अपनी इंडिविजुअलिटी की बात करें, वो अपनी खुद की दुनिया बनाए, जैसा मैंने बताया, ठीक है। मैं हमेशा दोनों लोग को लेके चल रहा हूं, ध्यान देना, यानी जो सिंगल है और जिनके पास मल्टीपल फ्रेंड्स हैं या फिर वो बहुत ग्रुप में रहते हैं।
अब यहाँ पे जो सेकंड उनको इफेक्ट डालेगा वो डालेगा सोशल मीडिया। देखो सोशल मीडिया सबसे ज्यादा किसके दिमाग पे हावी होता है पता है? जो या तो बहुत हाईली एम्बिशियस है, यानी उसकी इतना महत्वाकांक्षी पर्सन है जिसको कभी लगता है कि वो शेयर मार्केट में पैसा लगा दे, कभी उसको लगता है यार आओ गेम खेलते हैं, कभी उसको लगता है ओ माय गॉड मुझे रील्स बनाना है, कभी लगता है हम क्रिएटर बन जाते हैं, फिर मतलब ये इतना ज़्यादा वर्सटाइल हो जाते हैं जिसको बोलते हैं ओवर कॉन्शियस। तो ये बच्चे बहुत ज़्यादा डाइवर्ट होते हैं। इन बच्चों को क्या करना पड़ेगा, इन बच्चों को थोड़ा वीकली खुद को सेल्फ एग्जामाइन करना है और अपने जो डीमेरिट्स हैं उनको धीरे-धीरे कम करना है, क्योंकि आपका स्टार्टिंग का जो तीन साल है उसमें डेढ़ साल यूं फुर हो जाएगा, पता नहीं चलेगा, बता दे रहा हूं। जब तक कि आप मेरी बातें समझोगे ना, आपके दो तीन महीने निकल चुके हैं और अभी भी शायद आपको पल्ले ना पड़े, और फिर आप पीजी पहुंच जाओगे, पीजी में एडमिशन होगा नहीं होगा, आपका ड्रीम यूनिवर्सिटी आगे वाली मिलेगी कि नहीं आया, फिर आपका UPSC वगैरह जो भी है। क्योंकि देखो सबसे ज़्यादा UPSC कौन चिल्लाता है पता है? फ्रेशर सबसे ज़्यादा चिल्लाते हैं। कभी जाके थर्ड वाले थर्ड ईयर से पूछो। अभी मैंने एक वीडियो देखा था, फ्रेशर था, उसमें एक थर्ड ईयर का बच्चा अपना स्पीच दे रहा था, उसने खुद बड़ा अच्छे तरीके से बताया कि UPSC कौन करना चाहता है कौन नहीं करना चाहता है। जुबान से निकली हर चीज़ सत्य कभी नहीं होती है। आप फ्रेशर हो, आपके अंदर एक बहुत बड़ा जोश है, वो स्टार्टिंग में दिखता है और आप उसको अपनी बार-बार आने वाले रूटीन और कन्वर्सेशन में लाते रहते हो, लेकिन वो तभी सच होगा जब आप उसको सच में जीना शुरू कर दोगे। समझ में आया मेरी बात? तो प्लीज आपका अगर कोई भी ड्रीम है, कोई भी एम है, तो उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। तो आप, और अब इसमें देखो घूमना फिरना, फन, मस्ती, मजाक, दोस्ती सब कुछ हो सकता है। मैं इसको कभी नहीं बोलूंगा कि इसको हटाना है, हमेशा ध्यान देना है कि इन सभी चीज़ों को लेके चलना है, कभी इनको पूरा ब्रेक मत करना। जैसे चाय पीना एक शौक होता है, उसको पियो, कॉफ़ी पीना अपना एक शौक है, उसको पियो, भीटी जाना है, कोल्ड कॉफ़ी पीना, ये शौक है, इसको करना है, लेकिन इसको मतलब जैसे होता है ना, लड़कियों के बाल सामने आ गए तो उन्होंने ऐसे करके पीछे कर लिया, लेकिन उनसे पूछोगे तो उन्हें याद नहीं रहेगा उन्होंने कितनी बार बाल को पीछे किया। वो चीज़ें सेल्फ रिफ्लेक्स में आ, रिफ्लेक्शन में आ जाना चाहिए, लेकिन कभी उसको बहुत एम बनाना नहीं है, क्योंकि आप तो एम कुछ और बनाए हो। छोटी छोटी चीज़ों पर अगर एम करने लगोगे, जो बड़ा वाला एम होगा उसका जो कॉन्सेंट्रेशन है वो अपने आप डाउन हो जाएगा। समझ में आया मेरी बात? इन तमाम चीज़ों के बाद अगर मेरी बातें नहीं समझ में आ रही हैं तो आपको मेरी बातें कभी ज़िंदगी में नहीं समझ में आएगी। और बस मैं यही कहना चाहूँगा कि सब कुछ आपको करना है। और बाकी एक बहुत ओपन टॉक मेरा आने वाला है, उसको आप देखिएगा, और वो गर्ल्स के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बस मैं आपको एक क्लू दे देता हूं कि वो ओपन टॉक होगा आपके ओपन माइंडनेस बेसिस पे, यानी ओपन माइंड कैसा होना चाहिए और आज ओपन माइंडेड की बेसिस पे आप क्या-क्या गलतियां कर जाते हो यूनिवर्सिटी लेवल पे। जैसा आपने देखा होगा अभी आसपास बहुत सारे फंक्शंस हुए हैं, उसमें हम लोगों ने उसको जज किया, और उन छोटी सी गलतियों से आपके जीवन में कितना बड़ा इफेक्ट पड़ेगा।
बहुत खुशी हुई मुझे ये वीडियो आपके लिए बनाने का फिर से एक बार मौका मिला और बाकी मैं हमेशा कन्वर्सेशन करता रहता हूँ। कोशिश करूँगा कि कमिंग डेज में मैं आपके लिए कुछ और बहुत बढ़िया टॉपिक पे वीडियो ले आऊँ। आप कमेंट्स करिएगा आपका कैसे प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है। अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है कि UPSC की स्टडी स्टार्ट कैसे करनी है, या हम स्टार्ट किए हम फिर डाउन हो गए, अब हम दोबारा कैसे बूस्ट करें, या फिर आपको लगता है कि यार आ, मेरे अंदर बहुत सारे डीमेरिट्स हैं, मैं किसी एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम से सफ़र कर रहा हूँ, या फिर अपनी खुद की एक लड़ाई में बिजी हूँ, या मुझे सोशल जो आजकल इन्वायरमेंट है वो मुझे बहुत इफेक्ट डाल रहा है, कहीं ना कहीं मेरे स्टडी को इफेक्ट डाल रहा है, इन तमाम चीज़ों के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। उसके लिए आप कॉमेंट करिएगा और फिर उस पर हम लोग बातें करेंगे, ठीक है। तो मुस्कुराते रहें, BHU Pathshala देखते रहें। होपफुली आपको बातें समझ में आई होंगी। लास्ट में यही कहूँगा, ये दुनिया आपकी है, आप इसके राजा हो और आपको ये पूरे अपने तरीके से जीना है, लेकिन उसमें इस सोशल पूरे इंपैक्ट को लेकर, ठीक है, इंडिविजुअल में जीना है लेकिन लोगों को लेकर जीना है, ठीक है। मुस्कुराते रहें। हर हर महादेव।